तो दोस्तों coil का टेस्टिंग प्रोसेस के बाद चलिए अब हम जानते हैं type of coil use in mobile board, यानी कि एक mobile phone के बोर्ड में किस तरह का coil यूज होता है और उसको हम कैसे पहचान सकते हैं। तो इसके इन्फॉर्मेशन हम लेते हैं। तो सबसे पहला जो coil होता है उसे हम सिंगल कलर coil बोलते हैं। सिंगल कलर coil का मतलब हो जाता है उसका पूरा बॉडी जो है वो ब्लैक कलर में होता है और उसके साइड साइड में मेटल लगा होता है। तो इस तरह का अगर कोई पार्ट आपको दिखे तो उसे आप सिंगल कलर coil कह सकते हो। और ये पार्ट क्या होता है, मोटा होता है। जैसे इस मतलब एक मोबाइल के बोर्ड में जो रजिस्टर यूज होता है वो भी सेम इसी तरह का होता है, लेकिन रजिस्टर का साइज बहुत ही छोटा और पतला होता है। लेकिन अगर कोई रजिस्टर जैसा ही देखने वाला बड़ा और मोटा पार्ट है तो उसे हम सिंगल कलर coil कह सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एक सिंगल कलर coil किस तरह का होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये बड़ा बड़ा जो दो पार्ट यहाँ पे लगा हुआ है, एक coil है जिसे हम सिंगल कलर coil बोल सकते हैं। तो आप देख सकते हो इसका जो बॉडी कलर है वो ब्लैक है और इसके दोनों साइड में इस तरह से मेटल लगा हुआ है। तो इस तरह के कंपोनेंट जो मोबाइल के बोर्ड और लैपटॉप के बोर्ड में लगे होते हैं उसे हम सिंगल कलर coil कहते हैं। और सिंगल कलर coil का साइज इससे छोटा भी हो सकता है, लेकिन वो थोड़ा मोटा ज़रूर होता है। तो दोस्तों ये एक लैपटॉप का बोर्ड है और इसमें आप देख सकते हो ये जो बड़ा बड़ा सा पार्ट है ये सिंगल कलर coil है। इसके दोनों साइड में आप मेटल देख सकते हो और इसका जो बॉडी है वो ब्लैक कलर में है। तो इस तरह के पार्ट को हम सिंगल कलर coil कहते हैं। तो दोस्तों ये देखने में बिल्कुल रजिस्टर की तरह होता है, लेकिन रजिस्टर का जो साइज होता है बहुत ही छोटा है। आप देख सकते हो इस तरह से ये जो छोटा साइज में है ये रजिस्टर है, देखने में बिल्कुल coil की तरह ही है, लेकिन इसका साइज बहुत ही छोटा और पतला होता है। और इसका जो सिंबल है वो आर लिखा होता है। आप देख सकते हो यहाँ पे पी आर लिखा हुआ है इस तरह से। तो ये जो पार्ट है वो रजिस्टर है और इस तरह का ये जो पार्ट है बड़ा सा, तो इसको coil बोला जाता है। और इसका जो सिंबल है वो एल लिखा होता है, तो यहाँ पे मिट गया है, लेकिन तो इसका जो सिंबल है वो ऑलवेज एल लिखा होता है कहीं पे भी देखोगे तो। चलिए मैं आपको एक और coil दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे पी एल लिखा हुआ है, तो ये भी एक coil है। और ये जो सारी पार्टें आप देख रहे हो ये नॉन पोलर कैपेसिटर बोला जाता है इसको। तो दोस्तों ये जो coil है इसे हम सिंगल कलर coil कहते हैं। और ये सभी ये जो पार्ट्स है वो सभी रजिस्टर है, फ्यूजेबल रजिस्टर। इसके ऊपर जो जीरो लिखा हुआ है इस तरह का ये, और ये जो बीच बीच के जो पार्ट्स आप देख रहे हो यहाँ पे ये सभी नॉन पोलर कैपेसिटर है, ये भी फ्यूजेबल रजिस्टर है। और ये सभी आपको जो दिख रहा है वो कैपेसिटर है। और ये छोटे छोटे जो ब्लैक कलर में आप देख रहे हो वो सभी रजिस्टर है इस तरह से। और ये सभी आप जो छोटे छोटे देख रहे हो सभी रजिस्टर है, ये भी रजिस्टर है, ये सभी आपको जो दिख रहा है वो सभी रजिस्टर है। तो दोस्तों इस तरह से हम किसी भी बोर्ड में जो सिंगल कलर coil होता है उसको हम इस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसका साइज ऑलवेज थोड़ा बड़ा होता है और ये कुछ छोटे साइज में भी मिलता है, आपको देख सकते हैं यहाँ पे एक छोटा साइज में भी है एक। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो एक छोटे साइज का coil भी यहाँ पे लगा हुआ है और ये रजिस्टर से बिल्कुल अलग होता है। रजिस्टर मतलब बहुत ही छोटा, आप ये देख सकते हो यहाँ पे बहुत छोटा छोटा पार्ट होता है और ये रजिस्टर से बहुत ही मोटा पार्ट होता है, तो इसको सिंगल कलर coil बोला जाता है। तो दोस्तों ये है सिंगल कलर coil. और इसके बाद एक और coil होता है मोबाइल के अंदर जिसे हम डबल कलर coil कहते हैं।
तो जो डबल कलर coil होता है उसका बॉडी दो कलर का होता है। तो जो उसका बॉडी, उसका हाफ पार्ट ब्लैक है तो बाकी हाफ पार्ट में व्हाइट कलर लगा होता है, या तो उसका जो बॉडी है वो ब्लू कलर का होगा और साइड साइड में ग्रीन कलर का दोनों साइड में लगा होगा। तो इस तरह का अगर कोई पार्ट दिख रहा है तो वो उसको डबल कलर coil बोला जाता है, मतलब ये भी coil है और ये भी coil ही है। तो चलिए मैं डबल कलर coil आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका जो बीच का बॉडी है वो ब्लू है और साइड साइड में ग्रीन कलर का लगा हुआ है। तो इस ये भी coil है दोस्तों, इसको डबल कलर coil हम कह सकते हैं। और उसके बाद ब्लैक और तो दोस्तों चलिए इसके पीछे भी देखते हैं, कुछ और भी coil आप लोग को दिख सकता है यहाँ पे। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे एक दो तीन चार, ये चारों क्या है, डबल कलर coil है। इस तरह के coil को हम डबल कलर coil कहते हैं। तो ये भी coil है और इसके अलावा ब्लैक एंड व्हाइट कलर में भी coil मिलता है। तो चलिए मैं इस बोर्ड में नहीं दिख रहा है, मैं उस तरह के coil में आपको दूसरे बोर्ड में दिखाता हूँ। तो दोस्तों इस बोर्ड में आप देख सकते हो, तो दोस्तों इस बोर्ड में आप देख सकते हो इस तरह से ब्लैक और व्हाइट वाला कुछ coil आप यहाँ पे देख सकते हो। मतलब इसका बॉडी जो है उसमें कुछ ब्लैक और कुछ व्हाइट पार्ट आप देख सकते हो, व्हाइट और ब्लैक का कॉम्बिनेशन है। तो इस बोर्ड में आप दो ब्लैक एंड व्हाइट कलर वाला coil आप यहाँ पे देख सकते हो। बहुत छोटा छोटा जो पार्ट है, लेकिन इसका बॉडी आपको ब्लैक और व्हाइट कलर में आपको दिख रहा है। तो ये भी एक coil ही है, मोबाइल के बोर्ड के अंदर यूज होने वाला एक coil है। और इसको इस तरह के coil को हम डबल coil कहते हैं। और ये भी जो है वो डबल coil, और ये जो है वो भी डबल कलर coil हो गया। तो तो दोस्तों डबल कलर coil के बाद अब चलिए हम तीसरा coil देखते हैं जिसे बूस्ट coil बोला जाता है। बूस्ट coil का शेप मोस्टली राउंड या रेक्टेंगल शेप होता है, इस तरह का रेक्टेंगल या राउंड शेप का होता है बूस्ट कलर coil. तो चलिए देखते हैं बूस्ट coil कौन सा है। तो तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे एक राउंड शेप का एक पार्ट लगा हुआ है यहाँ पे। तो इस तरह का पार्ट को बूस्ट coil बोला जाता है और इसका शेप समटाइम्स रेक्टेंगुलर भी हो सकता है। तो इसमें देखते हैं रेक्टेंगुलर शेप का coil तो कहीं पे दिख नहीं रहा है, इसमें ये है। और चलिए इसको पीछे देखते हैं यहाँ पे। तो तो दोस्तों पीछे भी नहीं है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ब्लैक और व्हाइट वाला पार्ट आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे हाफ ब्लैक और हाफ व्हाइट वाला पार्ट, तो ये भी coil है, इसको डबल कलर coil बोला जाता है। और ये जो ब्लैक कलर में है ये सभी सिंगल कलर coil हो गया इसमें। तो दोस्तों ये जो है वो बूस्ट coil है। और चलिए मैं दूसरे बोर्ड में आपको दिखाता हूँ। तो इस बोर्ड में देखते हैं, इस बोर्ड में तो दोस्तों इस बोर्ड में आप देख सकते हो यहाँ पे एक रेक्टेंगल शेप का कंपोनेंट आपको दिख रहा है और इसके ऊपर एक डॉट सा लगा हुआ है। तो, तो दोस्तों ये जो पार्ट आप देख रहे हो वो भी बूस्ट coil है। तो चलिए मैं आपको लैपटॉप के बोर्ड में दिखा देता हूँ जिससे आपको पहचानने में बहुत ही आसानी होगी। तो दोस्तों लैपटॉप के बोर्ड में कुछ बहुत ही बड़ा बड़ा coil लगा होता है। आप देख सकते हो यहाँ पे एक ये जो बड़ा पार्ट है, ये जो भी बड़ा पार्ट है वो coil है और ये भी coil है। और यहाँ पे आप देख सकते हो बड़े बड़े बूस्ट coil लगा हुआ होता है।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ये, ये जो राउंड शेप में ये जो coil आप देख रहे हो यहाँ पे ये सभी बूस्ट coil है। तो लैपटॉप के अंदर मोस्टली बूस्ट coil और जो सिंगल कलर coil होता है वो लगा होता है और मोबाइल के बोर्ड के अंदर सभी होता है boost coil, single colour, double colour और और भी बहुत सारे coil मोबाइल के बोर्ड के अंदर लगा होता है। तो तो मोबाइल के बोर्ड के अंदर तो दोस्तों तो दोस्तों बूस्ट coil के बाद अब एक और coil होता है जिसे हम ट्रांसपेरेंट और या विजिबल coil कहते हैं। तो ये उतना ज़्यादा नहीं होता है, सभी मोबाइल के अंदर ये आपको नहीं मिलेगा। ये मोस्टली नोकिया मोबाइल के अंदर आपको देखने को मिलता है। तो ये मेरे पास भी ये इसका बोर्ड नहीं है तो मैं आपको ये डायग्राम में दिखा देता हूँ। तो दोस्तों मेरे पास भी इस तरह का बोर्ड नहीं है विजुअल coil वाले, तो मैं आपको ये डायग्राम में दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे एक, तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे रेड कलर का एक दो मतलब इसका तो यहाँ पे रेड कलर का बॉडी है इसका और साइड साइड में व्हाइट कलर का आपको मेटल देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह का अगर coil कहीं पे आपको देखने को मिलता है तो उसे विजिबल या ट्रांसपेरेंट coil कहते हैं। और इसका जो वायर है वो विजिबल होता है, आप इसका वायर को देख सकते हो, लेकिन जो दूसरे coil है उसका वायर आपको विजिबल नहीं होता है, वो दिखाई नहीं देता है। तो इस तरह के coil को विजिबल या ट्रांसपेरेंट coil बोला जाता है, जिसका तार बाहर से ही देखने को मिल जाता है। लेकिन बाकी जो और coil होता है उसका तार नहीं दिखता है। जैसे आप देख सकते तो दोस्तों जैसे मैं आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पे जो coil है वो बूस्ट coil है। और तो दोस्तों इस बोर्ड में भी मैं आपको कुछ coil दिखा देता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो ये बूस्ट coil है और और यहाँ पे भी एक बूस्ट coil है, आप देख सकते हो। मतलब एक एक बूस्ट coil हो गया और ये भी एक बूस्ट coil हो गया। और जो डब और दोस्तों बूस्ट coil के बाद जो लास्ट coil होता है इसे हम एरे coil कहते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस तरह से। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो दो coil का बॉडी को अटैच करके रखा हुआ है। तो दो दो coil को इस तरह से अगर फिजिकली अटैच करके बनाया जाता है तो उसे हम एरे या नेटवर्क coil कह सकते हैं। तो ये भी ये मतलब आप देख सकते हो यहाँ पे तीन पेयर में है, तो ये तीनों क्या है, एरे coil या इसे हम नेटवर्क coil भी कह सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से एक मोबाइल के बोर्ड के अंदर पांच तरह का coil यूज किया जाता है। तो दोस्तों इस तरह से एक मोबाइल के बोर्ड के अंदर पांच तरह का coil यूज किया जाता है, जिसे हम array coil, transparent coil, boost coil, double colour coil और सिंगल कलर coil कह सकते हैं और सबका आइडेंटिफिकेशन हम कर सकते हैं। तो दोस्तों एक मोबाइल के बोर्ड के अंदर जो coil यूज होता है उसको किस तरह से पहचान करना है और उसको किस तरह से करना है, उसके कितने टाइप होते हैं और उसका वर्क और उसका जो सारी इन्फॉर्मेशन होता है वो सभी आपको मालूम हो गया होगा। और ये सभी मालूम होने के बाद आपको मोबाइल का जो बोर्ड का repairing होता है वो करने में बहुत ही आसानी होगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you next video.